Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का Magnet Brains Hindi में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्वागत करने के साथ साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी होंगे स्वस्थ, खुश और प्रसन्न। साथ ही साथ अपने आप का ख्याल रखते हुए वीडियोस देख रहे होंगे। बिल्कुल बने रहिए Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education Hindi medium provide करता है हंड्रेड परसेंट फ्री। वहीं इंग्लिश मीडियम की यदि हम बात करें तो किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक एब्सोल्युटली स्कूल एजुकेशन फ्री। बिल्कुल इसी के साथ हर एक प्रकार की सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप देख सकते हैं शत प्रतिशत फ्री, जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, सभी प्रकार की CAIB, JAIB, UPSC, RRB, SSB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी Magnet Brains आप सभी होनहार स्टूडेंट्स को फ्री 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 प्रोवाइड करता है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बने रहिए Magnet Brains पर, क्योंकि Magnet Brains एक या दो चैप्टर्स फ्री प्रोवाइड नहीं करता या एक या दो विषय की जो एजुकेशन है वो फ्री प्रोवाइड नहीं करता। संपूर्ण पाठ्यक्रम, सभी विषय का संपूर्ण पाठ्यक्रम एकदम फ्री है। हम चाहते हैं कि आप सभी ध्यानपूर्वक वीडियोस देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि सब तक संपूर्ण भारत में ये मिशन चल सके और सभी 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन का लाभ उठाकर अपने पैरों पर खड़े हो सके और अपने उद्देश्य की पूर्ति कर सके। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आइए चलते हैं इस वीडियो की ओर। हमने अपनी पाठ्यपुस्तक गोधूली के काव्यखंड से पार्ट 10 कंप्लीट कर लिए हैं और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं कविता 11। पाठ है 11, कविता का नाम है समुद्र। कवि हैं उड़ीसा के प्रमुख, उड़िया भाषा के प्रमुख आधार स्तंभ माने जाने वाले कवि सीताकांत महापात्र जी। समुद्र कविता के माध्यम से कवि ने क्या बताया है यही हम जानेंगे। समुद्र नाम लेते ही अथाह गहराई, अथाह सागर, मतलब जहां तक आदि ना अंत है इसका वही समुद्र है। आखिर समुद्र कविता के माध्यम से कवि हमें क्या बताना चाहते हैं, कौन कौन से जीवन मूल्यों की ओर हमारा ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं, यही हम सब देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो बने रहिएगा मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक, जिससे कि आप कवि परिचय, उनके द्वारा रचित कविताएं और उनकी जो भी रचना और भावनाओं से आप परिचित हो सके। उसके साथ ही साथ हम चलेंगे कविता की ओर, समुद्र की ओर, कि कितना प्यारा नजारा होता है समुद्र का, जितना गहरा और जितना शील, जितना बड़ा उतना शांत। क्या बात है। कहते ना कि जो नदी नाले छोटे छोटे पोखर वो उछल कूद करते हैं, अर्थात जो वास्तविक रूप में बड़े होते हैं, महान होते हैं, वो शांत रहते हैं, एकदम गंभीर रहते हैं। उनके साथ छेड़छाड़ करना अर्थात प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करना खतरनाक साबित भी हो सकता है। इसी प्रकार से हम कविता में हर एक काव्य को पढ़ेंगे, काव्य को पढ़ने के साथ साथ उसके अर्थ और भावार्थ को भी जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कवि परिचय।
सीताकांत महापात्र जी। नमन करते हैं हम रचनाकारों को, हिंदी के साहित्यकारों को, इतिहासकारों को, जानकारों को, शिक्षाविदों को, जिन्होंने अपनी कलम, अपने विचारों के माध्यम से एक नई दिशा प्रदान की। सीताकांत महापात्र, जन्म 17 सितंबर 1937, उड़िया साहित्यकार हैं। इन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कब किया गया? सन उन्नीस सौ तिरानवे में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें सन 2003 में भारत सरकार द्वारा साहित्य अकादमी, भारत सरकार द्वारा साहित्य अकादमी, ठीक है, साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। सीताकांत की कविता का काव्य संसार यथार्थ और अनुभूति के सम्मिश्रण से समर्पित है। यथार्थ का अर्थ होता है वास्तविकता, अनुभूति मतलब अनुभव, एक्सपीरियंस्ड। अर्थात इनकी जो कविताएं हैं, इनकी जो रचना है, काल्पनिक नहीं है। यूं ही नहीं कि कहीं भी कल्पना की दीवार उठा दी और घर बना दिया, नहीं, इनकी जो रचनाएं हैं वो वास्तविकता पर आधारित हैं, अनुभव पर आधारित हैं, अनुभूति पर आधारित हैं। उनकी कविताओं का सांस्कृतिक धरातल उनके अनुभव की उपज है। अतीत के जिस झरोके में वे गांव की पगडंडी, तालाब, नदी, घर, मंदिर, सूर्योदय, ढलती शाम, मानवीय संबंधों इत्यादि का अवलोकन करते हुए सहजता से अपनी कविता में अभिव्यक्त करते हैं। वह अनायास ही पाठों को अपने वश में कर लेता है, अर्थात अनायास ही पाठकों को अपने में बांध लेती है। इनकी रचनाएं इतनी प्रभावी होती हैं कि अनायास ही व्यक्ति को लगता है कि ये सब कुछ मेरे साथ भी है, अर्थात मैं कविता के भीतर हूं या मैं उस वातावरण के अंदर हूं, ऐसा व्यक्ति को या पाठक को प्रतीत होता है। ये इनकी रचना का जादू है, प्रभावी और तेजस्वी। समुद्र कविता उड़िया के चर्चित साहित्यकार सीताकांत महापात्र द्वारा रचित है। सीताकांत जी के साहित्य में जनसाधारण के प्रति गहरी सहानुभूति की अभिव्यक्ति प्रकट हुई है। उन्होंने परंपरा और सांस्कृतिक बोध को अपने लेखन में पर्याप्त जगह दी है। किसको जगह दी है? परंपरा और सांस्कृतिक बोध। जो हमारी परंपरा है, जो रीति रिवाज हैं, जो रिचुअल्स हैं, कल्चर हैं, उन सबको बहुत अच्छे से अपनी रचनाओं में सहेजा है। इस कविता में कवि ने समुद्र को समाज का प्रतीक बनाकर, देखिए समुद्र कविता के माध्यम से कवि समाज की ओर संकेत करना चाहते हैं। समुद्र को समाज का प्रतीक बनाया है, अपनी बात की है। समाज के पास कुछ नहीं रहता, उसका सब कुछ लोगों का है। वह अपनी अबूझ भाषा में कहते हैं कि जिसे जो चीज चाहिए वह ले जाए, देने से उसका मन नहीं भरता। अर्थात कहने को अरे समाज के ये नियम है, समाज के वो नियम है, अब समाज जाने हम क्या जाने, लेकिन समाज बनता किससे है? व्यक्ति से।
एक इंडिविजुअल से समाज का निर्माण होता है। हर व्यक्ति यदि अपने अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाए तो एक बहुत ही सशक्त और सुंदर समाज की रचना की जा सकती है। कवि ने यहाँ पर समुद्र को समाज के माध्यम से रखा है कि समुद्र जितना गहरा, जितना विशाल, जितना बड़ा होता है, जिससे कितना भी लेते रहो, कितना भी लेते रहो, उसमें कभी कमी नहीं आएगी, बशर्ते कि व्यक्ति की आवश्यकताएं हों, लालच नहीं। यहां पर कवि ने समुद्र कविता के माध्यम से व्यक्ति की उपभोक्तावादी संस्कृति या दिखावटी संस्कृति की ओर भी संकेत किया है कि किस प्रकार से व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए नहीं जीता, लालच की पूर्ति के लिए जीता है, दिखावे की प्रवृत्ति के लिए जीता है। इसके पास यदि है तो मेरे पास भी होना चाहिए, मुझे जरूरत है या नहीं इसकी मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन हाँ यदि मेरे पड़ोसी ने लिया है तो मुझे तो चाहिए, इसने इतना लिया ना मुझे इतना चाहिए। ये होड़, ये दिखावटी प्रवृत्ति, इस पर कवि ने बहुत अच्छी तरीके से व्यंग किया है, कटाक्ष किया है कि समुद्र या प्रकृति, आपने पढ़ा होगा, हो सकता है निबंधों में भी सुना हो, पढ़ा हो, कि प्रकृति हमारी आवश्यकता की पूर्ति आराम से कर सकती है, उसे कोई परेशानी नहीं है, किसी प्रकार का नुकसान भी नहीं है। कब? जबकि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं हेतु उसका उपयोग करे, लेकिन उसके लालच को कभी कोई पूरा नहीं कर सकता। मनुष्य के अंदर लालच की भावना आ गई है, दिखावटी प्रवृत्ति की भावना आ गई है, उपभोक्तावाद की भावना आ गई है, जिसके चलते वो ये नहीं देखता है कि मैं जो भी कर रहा हूं वह किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा है, किसी का अहित या कोई आहत तो नहीं हो रहा है, वो ये नहीं देखता। बस उसे तो अपना स्वार्थ चाहिए, उसको तो अपना स्वार्थ सिद्ध करना है, चाहे किसी का नुकसान हो। बस यहीं पर प्रकृति का प्रकोप जब उभरता है तो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं जिनका सामना कोई नहीं कर सकता। समुद्र को लेकर उन्होंने यही कहा है। लोग समुद्र के घोंघे चुनकर लाते हैं, समुद्र से सुंदर सुंदर सीपी और वो सब घोंघे चुनकर लाते हैं और अपनी टेबल में सजा कर रख देते हैं। क्या टेबल पर सजे हुए जो आइटम्स हैं वो सुंदरता बढ़ाते हैं या वहां जहां जिस चीज को रहना चाहिए वो वहां सुंदरता होती है? आर्टिफिशियल नए मतलब जो वृक्ष हैं, पेड़ पौधे हैं, उनको काट कर फर्नीचर या अपनी बिल्डिंग या इमारतों का निर्माण किया जाता है और घर में आर्टिफिशियल वृक्ष लगाए जाते हैं। तो प्रकृति की शोभा वृक्षों से वहां है या घर में ये कृत्रिम चीजों से है, ये कवि बताना चाहते हैं। उनका कोई उसका बटन बनाता तो कोई नाड़ा काटने के औजार बनाता बनाता तो कोई उसे अपने टेबल पर यादगार के तौर पर सजा कर भी रखता है, परंतु उसे किसी भी तरह के समुद्र के किनारे पड़े रेत में जितना सुंदर नहीं बनाया जा सकता। अर्थात जो भी घोंघा है, कहीं कोई कुछ उसका औजार बना लेता है, कहीं कुछ तरह तरह से उसका घर में अपने सुंदरता या सजावट के उसमें रख देता है, परंतु फिर भी उसकी शोभा कहाँ है? उसकी शोभा तो समुद्र के किनारे पड़े रेत में ही है।
जो चीज पूरे समाज के लिए सुंदर और उपयोगी है वह किसी एक व्यक्ति के पास जाकर अपनी सुंदरता और उपयोगिता खो देती है और मनुष्य प्रकृति की सुंदरता इसी तरह से नष्ट करता जा रहा है। इसी तरह की बात खेलने में मस्त केकड़ों के साथ है। यदि उन्हें पकड़ लिया जाए और कहीं उस तरह से आनंदित नहीं देख पाएंगे, इससे भी मन नहीं भरता। चाहो जितना फोटो खींचकर अपने फ्रेम में मढ़वा कर रख लो, अपने टीवी के बगल में सजा कर रख दो, फ्रेम में बंधा सोता रहेगा, उसमें कोई स्पंदन नहीं होगा जिससे सौंदर्य फटे। लेकिन फिर भी मनुष्य तो सिर्फ और सिर्फ प्रकृति को अपनी नजर से देखता है। काश काश कि मनुष्य प्रकृति को प्रकृति की नजर से देखने लगे तो बहुत सुंदर जहान और बहुत सुंदर दुनिया की रचना की जा सकती है। लेकिन मनुष्य को अपनी नजर से देखता है प्रकृति को कि मेरे लिए कहां क्या सही होगा, प्रकृति क्या चाहती है, ये नहीं देखता। कुछ लोग हैं, जैसे देखिए सालिम अली का नाम आपने सुना है। सालिम अली मशहूर प्रकृति प्रेमी थे, पक्षी प्रेमी थे, जिन्होंने आजीवन पक्षियों की रक्षा और सुरक्षा की। साथ ही साथ D H Lawrence, D H Lawrence भी पक्षी प्रेमी थे, जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन पक्षियों की रक्षा में बिताया। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो प्रकृति से बहुत प्रेम करते हैं। डिस्कवरी चैनल पर यदि आपने देखा हो तो वहां भी एक दंपत्ति है, बुजुर्ग दंपत्ति हैं, जो प्रकृति के साथ रहते हैं, जहां उनके घर में वो बड़ा सा उनका मतलब जमीन है जिसमें सब वहीं शेर, बिल्ली, हर पशु पक्षी सब रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं। अरे प्रकृति को प्रकृति की नजर से तो देखो, कितना सुंदर है वो नजारा। लेकिन मनुष्य की आंखों पर तो कृत्रिम या आर्टिफिशियल चश्मा चढ़ा है, जो उसको सिर्फ अपने स्वार्थ की दृष्टि से वो देखता है। ठीक है, जो कुछ भी लेना है समाज से उसे ले लो, पर वह खत्म नहीं होगा। बिल्कुल लेते जाओ, जितना चाहिए लेते जाओ, वो खत्म नहीं होगा। वे ठीक उसी तरह जैसे नदी सदियों का प्यासा लगातार समुद्र का पानी पीते पीते जाता है, फिर भी वह सूखता नहीं है। जो देना है उसे खुशी खुशी दे जाओ, पर कोई भला समुद्र को क्या देगा? हम्म, क्या देगा कोई किसी को, सिवा अपने चंचल पैरों के निशान के। एक दो दिन हरने के बाद सभी बेचैनी पूर्वक वापस चले जाते हैं। उन पैरों के निशान को समय मिटा देता है, यह उसका काम है। किसी की बेचैनी वापसी अपने स्वभाव के अनुसार समुद्र या समाज अपने लहरों से मिटा देता है। बस यही बहुत सुंदर रचना में कवि ने कहा है कि समुद्र किसी से कुछ लेता नहीं है, वो सिर्फ देने का काम करता है। और फिर भी मनुष्य अपनी लालसाओं के वशीभूत होकर उसको अपने कैद में करना चाहता है, उसके उसे अपने चंगुल में रखना चाहता है, उसे उसे अपने कंट्रोल में रखना चाहता है। बट ये कैसे संभव है? ये तो असंभव है। इसी भूल इसी भूल के वश में रहकर व्यक्ति भूल चुका है कि प्रकृति और मनुष्य दोनों साथ साथ ही होंगे तभी ये जीवन चक्र चलेगा।
ना तो प्रकृति मनुष्य के बिना इतनी सुंदर है, ना ही मनुष्य प्रकृति के बिना ही सुंदर है। एक दूसरे पर आश्रित हैं, अन्योन्याश्रित हैं। आइए पढ़ते हैं काव्यांश। समुद्र का कुछ भी नहीं होता, मानो अपनी अबूझ भाषा में कहता रहता है, जो भी ले जाना है ले जाओ, जितना चाहे ले जाओ, फिर भी रहेगी बची देने की अभिलाषा। ले जाना है ना, ले जाओ। क्या ले जाना है, ले जाओ। और ले जाना है, और ले जाओ। क्या चाहते हो ले जाना, घोंगे? क्या बनाओगे ले जाकर, कमीज के बटन? क्या ले जाना है प्रकृति से, नाड़ा काटने के औजार, टेबल पर यादगार? किंतु मेरी रेत पर जिस तरह दिखते हैं उस तरह कभी नहीं दिखेंगे। समुद्र यही कहता है कि जो जो भी समुद्र की घोंगे हैं, केकड़े हैं, सुंदर सुंदर सीपियां हैं, उन सबको आप अपने घर में कैद कर कर रख लोगे तो क्या वो इतने सुंदर लगेंगे जैसे वहां पर लगते हैं? यथावत अर्थात जो जहां है उसे वहीं रहने दो। उसी से प्रकृति की सुंदरता है, उसी से प्रकृति की शोभा है। यही कवि कहना चाहते हैं। कवि समुद्र के चरित्र पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि मनुष्य समुद्र से कितना भी ले लेता है उसमें कोई कमी नहीं आती, क्योंकि वह अक्षय है। यहाँ पर अक्षय का अर्थ है जो क्षय ना हो। क्षय का अर्थ होता है धीरे धीरे नष्ट हो जाना। अक्षय मतलब जो कभी खत्म नहीं होता, ठीक है। हम्म। वह मनुष्य असीम आकांक्षा की ओर इंगित करते हुए कहते हैं कि मेरे द्वारा सब कुछ देने के बावजूद तुम्हें तृप्ति नहीं मिलेगी। मैं जितना चाहूं देता जाता हूं, देता चाहूं, तुम्हें जितना चाहिए लेते जाओ, लेकिन फिर भी तुम्हें तृप्ति नहीं मिलेगी, क्योंकि तुम्हें आवश्यकता नहीं है। तुम्हारे मन में तो लालच है और लालच का कोई इलाज नहीं है, लालच की कोई भरपाई नहीं कर सकता। कवि यहाँ मनुष्य की उपभोक्तावादी प्रवृत्ति, उपभोक्तावादी प्रवृत्ति अर्थात दिखावटी प्रवृत्ति, दूसरे से हमेशा बढ़ चढ़कर दिखने की झूठी प्रवृत्ति। आज किसी के पास ये है तो मेरे पास भी होगा, किसी ने इतना लिया मैं इतना लूंगा, बस यही मनुष्य की होड़ नहीं उसको पागल बनाकर रखा है, जो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर कृत्रिम आर्टिफिशियल चीजों को सुंदर मानने लगा है। कवि कहते हैं कि मनुष्य अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए सारे प्राकृतिक सौंदर्य को विद्रुप बना देता है, बदसूरत बना देता है। इसलिए समुद्र मनुष्य को कहता है कि तुम अपने यादगार के लिए अथवा निजी उपयोग के लिए जिन वस्तुओं का उपयोग करते हो उनका वास्तविक सौंदर्य नष्ट हो जाता है, इसलिए उन्हें वहीं रहने दो। यथावत, यथावत का अर्थ होता है एज it is, ठीक है, अंग्रेजी में as it is word use करते हैं ना, यथावत रहने दो, वो वहीं पर सुसज्जित होंगी, वहीं पर अच्छी लगेंगी। लेकिन मनुष्य को लगता है कि मैं इनको अपने घर में कैद कर लूं तो ज्यादा सुंदर होंगी। प्रस्तुत पंक्तियां कवि सीताकांत महापात्र द्वारा लिखित कविता समुद्र शीर्षक से ली गई हैं। इनमें कवि ने समुद्र के चरित्र तथा मानव की उपभोक्ता प्रवृत्ति पर प्रकाश डाला है। उपभोक्तावादी प्रवृत्ति मतलब दिखावटी प्रवृत्ति, बनावटी प्रवृत्ति, झूठी प्रवृत्ति, ढकोसली प्रवृत्ति। कवि कहता है कि समुद्र अक्षय है जो कभी नष्ट नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। वह मनुष्य को सब कुछ देना चाहता है ताकि मनुष्य संतुष्ट हो जाए, लेकिन संतुष्टि का भाव होगा तब ना संतुष्ट होगा, नहीं तो कैसे हो पाएगा। परंतु मनुष्य अपनी उपभोक्तावादी प्रवृत्ति के कारण संतुष्टि नहीं हो पाता, कभी संतुष्ट नहीं होता। कितना भी देते जाओ उसका ऐसे मतलब जो है ना कि भूख इतनी लगी है कि उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। लाते जाओ बस लाते जाओ, लाते जाओ बस लाते जाओ, इस तरह का मनुष्य हो गया है। वह इसी प्रवृत्ति के कारण प्राकृतिक सौंदर्य का विनाश करने पर तुला है। जो प्रकृति, जो पेड़ पौधे, पशु पक्षी जहां रहते हैं, कहाँ रहते हैं? जंगलों में, पेड़ पौधों पर। अब जंगलों का विनाश होते जा रहा है। पशु पक्षी अब कहाँ आएंगे? फिर कहेंगे अरे अरे घर में तो सांप निकला आया हमारे घर में। <laughs> घर में, आपके घर में सांप नहीं निकला है, आपने सांप के घर में अपना घर बना लिया है, तो वो कहाँ जाए? कबूतर जब देखो जब हमारे छत पर या हमारी बालकनी में घोंसला बना लेते हैं। कबूतर आपकी बालकनी या छत पर घोंसला नहीं बनाते हैं, आपने उनके घोंसलों की जगह अपना घर बना लिया है, अब वो कहाँ जाए? तो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करता है मनुष्य, और इसका उसको जब भुगतान मिलता है ना तो हाहाकार मच जाती है। जब प्राकृतिक आपदाएं आती हैं तब कुछ भी समझ में नहीं आता, तब तो कहते हैं हे प्रभु अब क्या करें, और महल, अट्टालिकाएं, वृक्ष, लताएं सब कुछ तहस नहस भी हो जाता है। इसके बाद भी आंखें नहीं खुलती हैं मनुष्य की। समुद्र खेद, खेद मतलब होता है दुख। समुद्र खेद प्रकट करते हुए कहता है कि चाहे मनुष्य किसी वस्तु का निर्माण क्यों ना कर ले, परंतु समुद्र की रेत पर अर्थात समाज के बीच मनुष्य जितना सौंदर्य बिखेरता है या सम्मान पाता है, उतना किसी निर्मित वस्तु के रूप में अथवा व्यक्तिगत संपन्नता में नहीं है। जैसे देखो उदाहरण दूं, समाज कैसे बनता है? व्यक्ति से, व्यक्ति से परिवार, परिवार से समाज। घर में मान लीजिए चार भाई हैं, पांच भाई हैं, ठीक है, जब पांचों इकट्ठे रहेंगे तो वो बहुत अच्छे से प्रगति कर सकते हैं, लेकिन मैं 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 पांचों में बट गया, तो जो इकट्ठी प्रॉपर्टी थी या जो भी संपत्ति थी, एक घर में एक चूल्हे पर जो रोटी बनती है उसमें उतना खर्च नहीं होता है, उतना अपव्यय नहीं होता है, उतनी फिजूल खर्ची नहीं होती है जितनी दस चूल्हों में हो जाती है।
तो कवि यही कहना चाहते हैं कि व्यक्तिगत रूप से आप कितनी भी उन्नति कर लो, आपकी उन्नति सबके साथ में ही है, तभी उन्नत दिखेगा समाज। एक अकेला व्यक्ति सोचे कि बस मैं यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी मैं बड़ा बन जाऊं, बस मेरा नाम हो जाए, इसमें ना तो सम्मान है, बस यही कहेंगे देखो कितना स्वार्थी है, अपने भाइयों को पीछे छोड़कर कैसे मतलब बस धन के पीछे पड़ा हुआ है। तो यहां पर एकता की ओर भी कवि ने संकेत किया है कि मनुष्य जितना सौंदर्य बिखेरता है कहां पर, आ, समाज के बीच, उतना किसी निर्मित वस्तु के रूप में अथवा व्यक्तिगत संपन्नता में नहीं है। इसलिए मिलजुल कर रहने में ही सुख भी है, सुंदरता भी है। तात्पर्य है कि समाज रूपी समुद्र के बीच ही मनुष्य के चरित्र का विकास होता है। जैसे समुद्र की रेत पर घोंघे जिस तरह दिखते हैं, वैसे टेबल पर यादगार के रूप में नहीं दिखते। आप समुद्र से या किसी भी प्राकृतिक उसमें जैसे मछली को, कछुओं को आप कितने अच्छे से डाल दो, लेकिन जिस तरह से वो स्वतंत्र और स्वच्छंद अपने स्थान पर रहता है, वो बेचारा सिकुड़ सिकुड़ कर डर डर कर रहेगा और हमें लगेगा अरे वाह हमारे घर में सुंदरता है, आइए देखिए हमने ये किया, हमने वो किया। तो हम मनुष्य प्रकृति को प्रकृति की नजर से ना देखकर अपनी नजरों से देखते हैं। काश सालिम अली महान पक्षी प्रेमी और डी एच लॉरेंस महान पक्षी प्रेमी जैसी दृष्टि अधिकतर लोगों की हो जाए तो प्रकृति का रूप और भी सुंदर हो जाए, प्रकृति को हानि ना पहुंचाएं। चलते हैं दूसरे काव्यांश की तरफ। या खेल कूद में मस्त कैकड़े, कैकड़े जानते हो ना? कैकड़ा बिच्छू अलग होता है, कैकड़ा अलग होता है। हाँ, मैं पहले समझती थी बिच्छू और केकड़ा एक ही होता है, तो बिच्छू तो खतरनाक जहरीला होता है, केकड़ा कहीं भी नदी किनारे पत्थरों के नीचे दबे हुए दुबके हुए पड़े रहते हैं, टेढ़े टेढ़े चलते हैं शायद वो, है ना, सीधे नहीं चलते। हमें लगता है वो ऐसे जाएंगे लेकिन वो जाते ऐसे हैं। तो खेल कूद में मस्त कैकड़े यदि धर भी लिया उन्हें तो उनकी आवश्यकता अनुसार नन्हे नन्हे सहस्त्र गड्ढों के लिए भला इतनी पृथ्वी पाओगे कहाँ। यह चाहते हो फोटो, फोटो खचा खच खचा खच खींच लिए, दीवार बालकनी सब में आपने फोटो लगा दिए। वह तो चाहे जितना खींच लो तुम्हारे टीवी के बगल में सोता रहूंगा, छोटे से फ्रेम में बंधा गर्जन तर्जन, मेरा नाच गीत उद्वेलित कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, कैद कर लो मुझे, मैं जैसा स्वतंत्र। कविता फिर मुझे याद आ गई पक्षियों वाली। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न रह पाएंगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध ना रह पाएंगे। प्रकृति का हर एक प्राणी जहां है उसे उसी में आजादी। हमें लगता अरे पता है हमने बहुत सुंदर तोता चिड़िया रंग बिरंग उनको कैद किया है, बड़ा सा पिंजरा बनवा दिया, अच्छे से उड़ते हैं, कोई परेशान नहीं। क्या हम उन्हें अथाह आसमान दे पाएंगे? नहीं, वो वहां भी कैदी के रूप में ही अपने आप को देखेंगे और वे वहां अच्छा या सुंदर अनुभव नहीं कर सकते।
कवि मनुष्य को संबोधित करते हुए कहते हैं कि खेल कूद में मस्त केकड़ों को यदि पकड़ लेता है कोई तो उनकी आवश्यकता अनुसार नन्हे नन्हे हजारों गड्ढे बनाने के लिए समुद्र के किनारे के अतिरिक्त इतना विस्तृत क्षेत्र कहाँ उपलब्ध होगा, क्योंकि केकड़े गड्ढे बनाते हैं। हाँ देखो इस तरह से, इस तरह से, ऐसे सुनना जरा, रुको एक सेकंड, हाँ ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐ, इस तरह का रहता है केकड़ा, बनाकर बताओ। जैसे ये फिंगर से इस तरह से किया, ऐसे किया, ठीक है, ऐसे किया और ऐसे, तो वो ऐसा लगता है कि इस तरह से जाएगा लेकिन वो जाता इस तरह का है, तो वो गड्ढे बनाता रहता है, गड्ढे बनाता रहता है, ठीक। कवि मनुष्य को संबोधित करते हुए कहता है कि खेल कूद में मस्त केकड़ों को यदि पकड़ भी लेता तो उनकी आवश्यकता अनुसार नन्हे नन्हे हजारों गड्ढे बनाने के लिए समुद्र के किनारे के अतिरिक्त कहां से लाओगे इतनी सारी जमीन, इतनी सारी जगह, हाँ नहीं मिल पाएगा कहीं भी। तात्पर्य है कि आनंद प्राप्ति के लिए समाज से बढ़कर कोई दूसरा क्षेत्र नहीं है। समुद्र मनुष्य की उपभोक्तावादी प्रकृति पर खेद, दुख प्रकट करते हुए कहता है कि वास्तविक सौंदर्य का अनुभव प्रकृति के मूल रूप में ही निहित है, ठीक है, प्रकृति के मूल रूप में ही व्याप्त है। फोटो या तस्वीर में नहीं, क्योंकि इसमें समुद्र में उठती लहरें तथा गर्जन तर्जन दृश्य देखने को नहीं मिलते। पढ़ते हैं प्रस्तुत पंक्तियां कवि सीताकांत महापात्र द्वारा विरचित कविता समुद्र शीर्षक से ली गई हैं। शीर्षक का अर्थ पता है ना आपको? शीर्षक का अर्थ होता है टाइटल, जैसे अंग्रेजी में टाइटल कहते हैं। अक्सर मैंने स्टूडेंट्स को लिखते हुए देखा है कि इस कविता से हमें ये शीर्षक मिलता है कि <laughs> शीर्षक का मतलब शिक्षा नहीं, शीर्षक का मतलब टाइटल। इनमें कवि ने मनुष्य की उपभोक्तावादी संस्कृति की तीखी आलोचना की है। कवि कहते हैं कि आज मनुष्य अपनी उपभोक्तावादी प्रवृत्ति, दिखावटी प्रवृत्ति, ठीक है, उपभोक्तावादी प्रवृत्ति मतलब दिखावटी प्रवृत्ति, दिखावटी प्रवृत्ति के कारण जीवन की सच्चाई से दूर होता है। मनुष्य प्रकृति प्रेम की उपेक्षा कर कृत्रिमता की ओर उन्मुख होता जा रहा है। प्राकृतिक और मतलब नेचुरल और आर्टिफिशियल, तो कृत्रिमता मतलब जैसे अंग्रेजी में आर्टिफिशियल है ना, उसको हिंदी में कृत्रिम, आर्टिफिशियल मीन्स कृत्रिम, ठीक है, प्राकृतिक मीन्स नेचुरल की ओर, प्रकृति से वो किस तरह की ओर जा रहा है, कृत्रिमता की ओर, मतलब आर्टिफिशियल ज्यादा उसको उसकी ओर जा रहा है, क्योंकि प्रकृति का तो हनन करता जा रहा है ना वो, तो उसी की ओर उन्मुख हो रहा है। कवि का कहना है कि जीवन का असली रस प्रकृति से ही मिलता है। जीवन का असली रस, असली सुख, और रस का यहाँ क्या अर्थ है? जूस नहीं, रस का अर्थ है आनंद, खुशी, प्रसन्नता। वो कहाँ मिलता है? प्रकृति से। उसमें वास्तविकता होती है। प्रकृति मनुष्य में भाव का संचार करती है, जिससे मनुष्य के अंदर अनेक प्रकार की कल्पनाएं स्फुरित होती हैं।
और उपयुक्त वातावरण पाकर एक ऐसा रूप धारण कर लेती है कि मनुष्य को अक्षय बना देती है। यस, यदि हम प्रकृति के गोद में रहेंगे, प्रकृति के सानिध्य में रहेंगे, प्रकृति के साथ रहेंगे, तो वो भी हमें अपनी तरह अक्षय बना देती है। अपनी तरह अक्षय। अब आप सोच रहे हैं कि अक्षय समुद्र का तो हमने मान लिया अक्षय, मनुष्य थोड़ी अक्षय होता है। देखिए मैं बताती हूं कि क्यों कवि ने कहा है कि मनुष्य को भी अक्षय बना देगी प्रकृति। कब? जब मनुष्य का हृदय समुद्र की भांति अथाह हो जाएगा, लोभ मोह की लालच या भावना से दूर हो जाएगा, तो वो क्या जा रहा है क्या आ रहा है इसकी निश्चिंतता के साथ वो जीवन यापन करेगा और उसके मन में दया, करुणा, ममता, प्रेम, उपकार, इस तरह की भावनाएं व्याप्त होंगी और शारीरिक रूप में वो मर जाएगा, लेकिन उसका गुणगान हमेशा चलता रहेगा। जैसे आप देखिए हमारे महान विचारक, कितने अधिक हमारे जो महान व्यक्ति है, जैसे स्वामी विवेकानंद जी, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, और भी ऐसे कई महान विचारक हैं, महान व्यक्ति हैं, महान विभूतियां हैं जो आज नहीं हैं शारीरिक रूप से, लेकिन वे हैं, उनके विचारों का हम पालन कर रहे हैं, उनके विचारों को पर हम अमल हो करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। इसी तरह से व्यक्ति भी अक्षय बन जाता है जब उसके अंदर प्रकृति की तरह भावनाएं वो समा लेता है। बस, तो हमें इसी तरह की भाव और इसी तरह की भावनाओं को लेकर चलना है। परंतु उपभोक्तावादी प्रवृत्ति के कारण समाज का स्वरूप बिगड़ता जा रहा है। फलतः कवि ने इस प्रवृत्ति की कटु आलोचना की है कि दिखावटी प्रवृत्ति से अपने आप को रखो दूर। दिखावटी में आप सिर्फ होड़ के शिकार होते जाओगे और कुबेर का खजाना तक खाली हो सकता है, तो फिर हमारे पास जो है वो तो कुछ भी नहीं है। फिर भी मनुष्य को लगता है कि मैं तो बहुत, मेरे पास आज धन दौलत है ना, बस मैं ही सर्वश्रेष्ठ हूं, तुम्हारे पास क्या है, कुछ नहीं। तो मैं, मेरे पास यदि आर्थिक स्थिति मेरी संपन्न है तो ये जो जिनके पास गरीबी है या संपन्नता नहीं है उनको मैं उपेक्षा की दृष्टि से देखूंगा। और यहीं से उसके अंदर घमंड या अहंकार घर बनाना शुरू कर देता है। पढ़ते हैं अगला काव्यांश। जो ले जाना है ले जाओ, ले जाओ, ले जाओ, ले जाओ, जी भर कर ले जाओ, कुछ भी खत्म नहीं होगा मेरा। चिर तृषित सूर्य लगातार पीते जा रहे हैं मेरी ही छाती से, फिर भी तो मैं नहीं सूखा। और जो दे जाओगे दे जाओ खुशी खुशी, पद दोगे भी क्या सिवा स्थिर, पर दोगे भी क्या इसके अलावा आ, स्थिर। पद चिन्हों के एक दो दिनों की रिहायश के बाद सिवा आतुर वापसी के।
यहां पर देखिए, कहते हैं ना कि समुद्र की तरह शीतल, समुद्र की तरह शांत, समुद्र की तरह शांत बनिए जिसमें अंगारा भी मतलब जाकर शांत हो जाता है। मतलब क्रोध, घमंड, आ, ये सारी भावनाओं से खुद को रखना है दूर, क्योंकि जब प्राकृतिक प्रकोप आते हैं, यदि बाढ़ आ जाती है तो क्या प्रचंड, क्या भूचाल आ जाता है, वो भी आप भली भांति परिचित हैं। तो यहाँ पर समुद्र के माध्यम से कवि ने यही बताना चाहा है कि प्रकृति से जितना ले जाना है ले जाओ, क्या चाहिए चलो लेते जाओ, ले जाओ ले जाओ, कुछ भी खत्म नहीं होगा मेरा, मैं तो अक्षय हूं। चिर त्रसित सूर्य लगातार पीते जा रहे हैं मेरी ही छाती से, फिर भी तो मैं नहीं सूखा। सूर्य आपको पता है ना, वाटर साइकिल आपको पता है कि किस तरह सूर्य की किरणें जब पानी पर पड़ती हैं तो पानी वाष्प बनकर उड़ता है, फिर वही बादलों का रूप धारण करके फिर वर्षा हो जाती है, ठीक। तो वो भी तो उड़ा ले जाते हैं ना मेरा पानी, फिर भी मैं नहीं सूखा हूं मैं। ओके, और जो दे जाओगे दे जाओ खुशी खुशी, पर दोगे भी क्या सिवा अस्थिर पद चिन्हों के एक दो दिनों की रिहायश के बाद सिवा आतुर वापसी के। क्या दोगे मुझे? मुझसे तो जो कुछ ले जाना है ले जाओ, तो मुझे क्या दोगे? कुछ छोटे छोटे से पद चिन्ह जो जरा सी मेरी लहरों के जाने से ही मिट जाएंगे, अस्थिर पद चिन्ह मतलब नश्वर। क्या दोगे आप समाज को, क्या दोगे आप प्रकृति को? क्योंकि वो वो एक आरती की पंक्ति याद आई मुझे कि तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। प्रकृति, परमात्मा क्या है? प्रकृति है ना। तो हम प्रकृति को क्या दे सकते हैं? कुछ भी नहीं, क्योंकि जो कुछ भी है पंच तत्व से मिलकर हमारा शरीर बना है। हवा कौन देता है हमें? हाँ, प्रकृति। हवा, जल प्रकृति, अग्नि, ताप प्रकृति, और बताइए, और धरती, आकाश, ये सब पंच तत्व है और हमारे शरीर का निर्माण हुआ। इससे ही हम, प्रकृति से ही हम हैं, हमारा अस्तित्व है। लेकिन फिर भी हमें लगता है नहीं नहीं, मनुष्य तो मनुष्य है, हमें तो अपने स्वार्थ के, मतलब स्वार्थ को पूरा करना है बस। तो यहां पर व्यंग करते हुए ही कवि ने कहा है कि समुद्र मनुष्य से कहता है कि तुम जितना चाहो जी भर कर ले जाओ, क्योंकि वह तो अक्षय है, कभी नष्ट नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। सूर्य की प्रचंड किरणें भी उसके जल को सूखा सुखा नहीं पाती हैं। वह खेद भरे शब्दों में कहता है कि मनुष्य अपने अस्थिर पद चिन्हों के सिवा भला दे भी कह सकता है उसको, क्योंकि मनुष्य को प्रकृति के प्रति कोई खास लगाव ही नहीं है। उसे तो मैं मैं मैं, वह तो अपने स्वार्थ की पूर्ति हेतु ही वापस लौटने के लिए व्यग्र हो उठता है। अतः कवि के कहने का आशय यह है कि समाज समुद्र के समान अक्षय है। समाज उसे हर कुछ देने को व्यग्र रहता है, किंतु स्वार्थी मानव अपनी अभिलाषा अभिलाषा, इच्छा या लालच, एक अच्छा है शब्द इसके लिए, पूर्ति होते ही समाज से अलग हो जाता है। जब भी उसकी, जैसे ही उसकी अभिलाषा पूरी होगी, पहले तो बड़े बड़े अरे हम ये ऐसा ऐसा बस बस इतना बस, और जैसे ही वो पूर्ति हुई दोबारा फिर भावना प्रकट, फिर लालच, क्योंकि लालच का तो कोई अंत ही नहीं है। प्रस्तुत पंक्तियां सीताकांत महापात्र द्वारा लिखित कविता समुद्र से ली गई हैं। इसमें कवि ने मनुष्य की उपभोक्तावादी प्रवृत्ति की ओर ध्यान आकृष्ट किया है। कवि समुद्र के माध्यम से सामाजिक चरित्र का उद्घाटन करते हैं। कवि का कहना है कि समाज समुद्र के समान महान एवं अक्षय होता है। वह इतना उदार होता है कि व्यक्ति उससे लाभ लेते लेते थक जाएगा, लेकिन वो देते देते नहीं थकेगा, क्योंकि वह तो अक्षय है। लेकिन मनुष्य अपनी स्वार्थ पूर्ति के कारण या स्वार्थी प्रवृत्ति के कारण अपने अस्थिर पद चिन्हों के अलावा उसको कुछ नहीं देता। और क्या हमेशा हाँ ताने या ऐसी बातें, उनसे हमारा क्या, उन वो हमें क्या दे सकते हैं, भला हम, मैं तो सिर्फ मैं हूं जो मैं मेरे लिए सब कुछ करता हूं। तात्पर्य कि वह अपनी अभिलाषा की पूर्ति होती ही सामाजिक मान्यताओं से अलग ऐसे वातावरण के निर्माण में लग जाता है जिसका समाज में कोई मूल्य ही नहीं होता, अर्थात जिससे समाज का कोई कल्याण नहीं होता। अतः कवि के कहने का भाव है कि उपभोक्तावादी संस्कृति के कारण सामाजिक व्यवस्था अस्त व्यस्त होती जा रही है, क्योंकि यहाँ सामाजिक विषमता बढ़ रही है। जो निर्धन है इतना, वो अब और गैप बढ़ता जा रहा है, वो और निर्धन होता जा रहा है, पूंजीपति खून चूसते चूसते और बड़े होते जा रहे हैं, मतलब बड़े मतलब और धन कमाते जा रहे हैं। तो ये विषमता है वो प्रकृति के लिए बिल्कुल भलाई नहीं हो सकती है। अर्थात सामाजिक व्यवस्था अस्त व्यस्त होती जा रही है और मनुष्य स्वार्थ के कारण अमानवीय होता जा रहा है, पार्श्विक प्रवृत्ति का होता जा रहा है, जहां उसमें कोई संवेदना ही नहीं है। आइए चलते हैं। उन पदचिन्हों को लीप पोंछ कर मिटाना ही तो है काम मेरा तुम्हारी आतुर वापसी को। आ, देखो, उन पद चिन्हों को लीप पोंछ कर मिटाना ही तो है काम मेरा, तुम्हारी आतुर वापसी को अपने स्वभाव सुलभ अस्थिर आलोचन में आलोड़न में मिला लेना ही तो काम है मेरा। अर्थात कवि उन उपभोक्तावादी लोगों को संदेश देते हैं कि कवि का काम तो सामाजिक बुराई को उजागर करके उसको दूर करने का है। क्यों? कि आपने सुना है कि साहित्य ही समाज का दर्पण होता है, अर्थात समाज में जो घटित होता है वो साहित्य में रहता है और साहित्य में जो रहता है वो समाज में रहता है, एक दूसरे पर अन्योन्याश्रित है, इंटरडिपेंडेंट है। ठीक है, कवि की प्रबल इच्छा है कि भटके हुए लोग सहजता पूर्वक स्वस्थ सामाजिक परंपरा से जुड़ जाएं और कवि का काम भी तो टूटे हुए समाज को संगठित करना है ताकि आदर्श समाज कायम रह सके। प्रस्तुत पंक्तियां मानवतावादी कवि सीताकांत महापात्र द्वारा विरचित कविता समुद्र से ली गई हैं। कवि ने उपभोक्तावादी मानव की तीखी आलोचना करते हुए कवि की कर्म स्वस्थ समाज का निर्माण करना होता है ताकि भटके हुए मानव समाज और संस्कृति से जुड़े रहें, क्योंकि समाज और संस्कृति से जितने हम जुड़े रहेंगे उतना ही हमारे संस्कृति और हमारे समाज और हमारे देश के लिए भला होगा। जितना हम इसके दूर दूर चले गए तो कहते हैं ना, हम आपस में लड़ बैठे तो देश को कौन संभालेगा, कोई बाहर वाला आकर घर से हमें निकालेगा। यही तो होता है कि जहां फूट डालो और शासन करो, घर का भेदी लंका ढाई भी आपने सुना होगा। कवि अपनी आंतरिक अभिलाषा प्रकट करते हुए कहते हैं कि वह उन भटके हुए मानवों को समाज से जोड़ने के लिए प्रयत्नशील रहता है। कवि किसी वर्ग या समुदाय विशेष के लिए नहीं होता, वह समग्र समाज को आदर्श पथ पर अग्रसर होते देखना चाहता है। जिस तरह से एक शिक्षक अपने क्लास के हर एक स्टूडेंट को तरक्की पर देखना चाहता है, सफल होना देखना चाहता है, वैसे ही एक साहित्यकार भी समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाना चाहता है ताकि स्वस्थ परंपरा कायम रह सके। अतः कवि सामाजिक जो भी रीतियां हैं करने का मानवता की स्थापना के लिए प्रे, मतलब प्रेरित है। यही कहना चाहा है कवि ने। समुद्र के माध्यम से समाज की ओर प्रतीक देते हुए कहा है कि समाज और मनुष्य, जो मनुष्य को लगता है कि मैं व्यक्तिगत रूप में मैं हूं, जबकि हम में बहुत ताकत होती है, मैं तो सिर्फ मैं होता है और मैं जहां आया अहंकार होता है। सो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं बस यही कहूंगी कि कितनी भी ऊंचाइयों तक आप जाइएगा, बिल्कुल जाएंगे, अवश्य जाएंगे, ये मैं कहती हूं आपसे, बिल्कुल जाएंगे आप। और जितनी भी ऊंचाइयों पर आप पहुंच जाएं, सफल व्यक्ति बन जाएं, लेकिन अपने अंदर अहंकार की भावना या घमंड की भावना को कतई स्थान मत देना, क्योंकि ये हमें अपनों से ही दूर कर देती है। इसी प्रकार से हर एक चैप्टर के लिए मैं आपके समक्ष उपस्थित होती रहूंगी। ना केवल हिंदी बल्कि सभी विषय की संपूर्ण पाठ्यक्रम की शिक्षा प्रदान की जाती है आपको मैग्नेट ब्रेन्स पर, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों मीडियम से। इंग्लिश मीडियम की यदि बात करें तो किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन 100% फ्री। यदि हिंदी मीडियम की बात करें तो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन है फ्री। साथ ही साथ सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के वीडियोस भी आप देख सकते हैं शत प्रतिशत फ्री, जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, CAIIB, JAIIB, RRB, SSB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है मैग्नेट ब्रेन्स पर। बस वीडियोस देखिए, अत्यधिक बहुत ज्यादा ध्यानपूर्वक देखिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको पता है ना कि सब्सक्रिप्शन का कोई चार्ज नहीं है, ना था ना है ना रहेगा। हम हैं सदा के लिए। मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, बाय, thank you so.